नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India news Rajasthan. में हूँ आशीष त्रिपाठी और आज बड़ी बहस में हम बात करेंगे घुसपैठियों को लेकर चल रही सियासत की। असम में नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन यानी NRC का पहला मसौदा जारी होने के बाद जहाँ जनता शांत है, वहीं नेता परेशान। असम में तमाम आशंकाओं के बीच जहाँ NRC की गूंज सड़कों पर नहीं सुनाई दी, तो वहीं पिछले दो दिन से ये संसद के अंदर और बाहर गूंज जरूर सुनाई दे रही है। नेता बयानबाजी से नहीं चूक रहे। कांग्रेस का आरोप है कि NRC का गठन साफ मंशा से किया गया था, लेकिन बीजेपी ने इसे अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया और ये इसकी साजिश रच रही है। तो वहीं दूसरी तरफ ममता बनर्जी ने इसे बंगालियों को असम से निकालने की साजिश बताया। उन्होंने बताया कि केंद्र को यह चेतावनी तक भी दे डाली और कहा कि असम में हुए NRC के नए आंकड़ों के मुताबिक लगभग 40 लाख लोगों को नागरिकता से बेदखल कर दिया गया है, लेकिन उनके पास अभी अपील करने का समय है। और बीजेपी का कहना है कि नागरिकता को लेकर हालिया सर्वे सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर किया गया, जिससे मोदी सरकार का कुछ लेना देना नहीं है। वहीं दूसरी तरफ में NRC के फाइनल ड्राफ्ट को लेकर मचे बवाल के बीच आज लोकसभा में रोहिंग्या मुसलमानों का मुद्दा भी गूंजा। गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने सदन में बताया कि हाल ही में एक एडवाइजरी जारी की गई है, जिसमें राज्य सरकारों से यह कहा गया है कि रोहिंग्या की पहचान और गिनती और की जाएगी और उन्हें एक जगह एकत्रित किया जाए और इसके साथ ही बायोमेट्रिक भी लिए जाएँ ताकि रोहिंग्या को वापस भेजने का अधिकार जो राज्यों के पास है उसका इस्तेमाल किया जा सके। राज्यों से मिली जानकारी को हम विदेश मंत्रालय को देंगे। विदेश मंत्रालय म्यांमार की सरकार से बात करके उन्हें वापस भेजने का काम करेगा। बड़ी बहस में बात करेंगे इस विषय पर भी। और बहस के सिलसिले को शुरू करें उससे पहले बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह का वो बयान आपको सुनवाते हैं जो उन्होंने NRC को लेकर संसद के अंदर दिया और जिसके चलते राज्यसभा में विपक्ष ने जमकर हंगामा किया।
14 अगस्त 1985 को श्री राजीव गांधी ने एक आसाम एकॉर्ड साइन किया और 15 अगस्त के लाल किले पर से भाषण में उन्होंने इसको डिक्लेयर किया। क्या था आसाम एकॉर्ड का आत्मा? आसाम एकॉर्ड का आत्मा ही NRC था। NRC में, NRC का मतलब क्या है? एकॉर्ड में क्या कहा गया? एकॉर्ड में कहा गया अवैध घुसपैठियों को पहचान कर उनको हमारे सिटीजन रजिस्टर से अलग कर कर एक शुद्ध नेशनल सिटीजन रजिस्टर बनाया जाएगा।
I know what to do. आप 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 अपना काम करिए। ये वॉच एंड वार्ड का काम करने की जरूरत है किसी को, राइट?
तो ये इनिशिएटिव जो ले रहे हैं, ये इनिशिएटिव ले रहे हैं, आपके ही प्रधानमंत्री ने, कांग्रेस पार्टी के प्रधानमंत्री ने लिया हुआ इनिशिएटिव, इसको अमल करने की हिम्मत नहीं थी। हम में हिम्मत है, इसलिए हमें करने के लिए निकले हैं।
और वहीं राज्यसभा में हंगामे के चलते जब अमित शाह अपनी बात पूरी नहीं कर पाए तो शाम को उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ममता बनर्जी और कांग्रेस को निशाने पर लिया। अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस स्टैंड बदल रही है तो ममता बनर्जी देश की सुरक्षा के साथ खेल रही हैं।
एक माहौल ऐसा बनाया गया है। पूरे भाषण मैंने सुने, मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि प्रांत प्रांत के बीच में झगड़े होंगे। कैसे प्रांत प्रांत के बीच में झगड़े होंगे जब भारत का कोई भी नागरिक वहाँ रह सकता है? इससे इतनी ही बात मांगी जा, जा रही है कि भैया आप भारत के नागरिक हो या नहीं हो, इसका प्रूफ दे दो। जहाँ से आए हो वहाँ का प्रूफ देना है, इसको स्वीकार करेंगे और कोई नहीं दे सकता तो वो राज्य से कंफर्मेशन के लिए भेजा गया है। मगर इसको राज्य राज्य का प्रश्न बनाने की भी एक भ्रांति फैलाने की विपक्ष ने प्रयास किया है। मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ कि पूरी प्रक्रिया को आपने देश की जनता को गुमराह करने के लिए प्रयास किया है। और जहाँ तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है, कांग्रेस पार्टी की आदत है समय समय पर स्टैंड बदलते रहना। 1971 में स्वयं इंदिरा गांधी तत्कालीन प्रधानमंत्री कांग्रेस पार्टी की प्रधानमंत्री ने कहा था कि इस देश में एक भी घुसपैठियों के लिए कोई स्थान नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ राहुल गांधी को कि आपकी परनानी की बात आप भूल गए हैं या आज भी इस पर अड़िग है? आप देश के सामने स्पष्टता करिए। श्री चिदम्बरम ने कहा था कि बांग्लादेशी घुसपैठियों को यहाँ नहीं रहने देंगे, एज ए गृह मंत्री कहा था। चुनाव जीतने के लिए हम ये कर रहे हैं। ममता जी, आपकी स्मृति को जरा तेज कर लीजिए, आपके ज्ञान को जरा जनरल नॉलेज को आप पैना बनाइए। जब हम विपक्ष में थे तब भी ये डिमांड करते थे और आज भी अड़े हुए, हमने हमारा स्टैंड कभी नहीं बदला। चुनाव जीतने के लिए तो आप देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। घुसपैठिए और शरणार्थी के बीच में भी भ्रांति खड़ी करने का प्रयास हो रहा है। जो व्यक्ति अपनी मान्यता को बचाने के लिए, अपने अस्तित्व को बचाने के लिए, अपने सम्मान को बचाने के लिए, अपने धर्म को बचाने के लिए एक देश से दूसरे देश आता है, वो शरणार्थी होता है। और जो रोजगारी के लिए या अन्य कारणों से अवैध रूप से घुस कर यहाँ आता है, वो घुसपैठिया होता है। इसकी व्याख्या में भारतीय जनता पार्टी के मन में कोई दुविधा नहीं है।
और वहीं लोकसभा में रोहिंग्या शरणार्थियों का भी मुद्दा उठा। लोकसभा में गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि रोहिंग्या को लेकर राज्यों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है। राजनाथ सिंह ने कहा कि राज्य सरकारों से आग्रह किया गया कि वो राज्य में रोहिंग्याओं की संख्या के बारे में गृह मंत्रालय को जानकारी दें। और लोकसभा में गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया कि रोहिंग्या के घुसपैठ को रोकने के लिए बीएसएफ और असम राइफल्स के जवान तैनात किए गए हैं। कोशिश की जा रही है कि भारत में अब और रोहिंग्या घुसपैठ न कर पाए। भारत में चालीस हजार रोहिंग्या हैं।
की एंट्री भारत के अंदर न हो, होने पाए, इसके लिए बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और असम राइफल्स को भी हम लोगों ने पूरी तरह से सेंसिटाइज किया है ताकि वह इंश्योर करें कि उनकी एंट्री न हो पाए। बड़ी संख्या में रोहिंग्या यहाँ पर आ गए हैं और एक लेटेस्ट एडवाइजरी, एडवाइजरी तो इसके पहले भी जारी की गई है, लेकिन एक लेटेस्ट एडवाइजरी जो हमारे गृह मंत्रालय से जारी की गई है फरवरी 2018 को, और उस एडवाइजरी में स्टेट गवर्नमेंट से यह अपेक्षा की गई है कि जितने भी रोहिंग्या यदि आपकी स्टेट में हैं तो उनकी इन्यूमरेशन यानी उनकी गणना करें कि कितने रोहिंग्या आपकी स्टेट में हैं, साथ ही उन्हें आप आइडेंटिफाई भी करने का काम करें और एक जगह उनको कन्फाइन करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि रोहिंग्या आपकी स्टेट में चारों तरफ बिखर कर रहें, कहीं जहां जहां इच्छा हो वहां जाकर रहें, ऐसा नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ उनकी बायोग्राफी भी तैयार करें और उनके बायोमेट्रिक भी लिए जाने चाहिए, यह भी एडवाइजरी जारी की गई है। और साथ ही उसी एडवाइजरी में हम लोगों ने यह भी कहा है कि उनके मूवमेंट को भी वॉच किया जाना चाहिए, इसलिए पूरी सावधानी यह स्टेट्स बरतें, इस संबंध में एडवाइजरी जारी की जा चुकी है। जहां तक उनको डिपोर्ट करने का प्रश्न है, वैसे यह राइट, यह अधिकार राज्य सरकारों का भी है कि वो उनको डिपोर्ट कर सकती हैं। हमारे फॉरेनर्स एक्ट की जो आर्टिकल 3 है उसके तहत स्टेट गवर्नमेंट को भी इस प्रकार का अधिकार है। जहां तक रोहिंग्यास को डिपोर्ट करने का प्रश्न है, उस संबंध में राज्य सरकारों से हम लोगों ने यह अनुरोध किया है कि उनकी गणना कराने के बाद, आइडेंटिफिकेशन के बाद कितनी संख्या में रोहिंग्या आपकी स्टेट में रह रहे हैं, यह सब सारी जानकारी आप केंद्र सरकार को भेजें।
और वहीं कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस का इस पर क्या कहना है? बीजेपी अपने सियासी फायदे से यह सब कुछ कर रही है, लेकिन अभी हाल ही में ममता बनर्जी ने क्या इस पर बयान दिया, ये सुनवाते हैं आपको।
कोशिश कौन ठीक करेंगे, कौन इंडियन है कौन इंडियन नहीं है। जो बीजेपी है सब इंडियन है और जो नॉन बीजेपी है सब इंडियन नहीं है। वो लोग कौन है? इतना तो पहले तो सुना ही नहीं नाम, अभी तो पॉलिटिक्स कर रहे हैं और जो भी मर्जी कह देता है। ये इंडिया का पॉलिटिक्स नहीं है। इंडिया का पॉलिटिक्स का नाम है टॉलरेंस। इंडिया का पॉलिटिक्स का नाम है डेमोक्रेसी, लोकतंत्र। इंडियन का पॉलिटिक्स के नाम है कि आम जनता को प्यार में रखो, अच्छा रखो, सुंदर रखो।
लेकिन दुर्भाग्य ये है देश का कि जो आज सत्ता में बैठे हुए लोग हैं वो कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ना चाहते हैं जिससे कम्युनल पोलराइजेशन बढ़े। वो हर अपॉर्चुनिटी का उपयोग करके कम्युनल पोलराइजेशन को बढ़ाना चाहते हैं। NRC जो एक बहुत फेयर, वेल इंटेंडेड प्रोग्राम है और जिस पर काम हो रहा था।
और बढ़ते हैं आगे, आखिर नजर डालें उन सवालों पर जो अब इस सियासी बयानबाजियों के बीच सामने आ रहे हैं। दरअसल क्या विपक्ष वोट बैंक के घुसपैठियों का समर्थन कर रहा है? क्या असम के बाद देश भर के घुसपैठियों के खिलाफ कानून बनेगा? और देश की सुरक्षा महत्वपूर्ण है या सियासत? ये एक अहम सवाल और है इसमें, क्योंकि जिस तरह से घुसपैठियों को लेकर कानून बनाया गया और इस पूरे मामले को लेकर अमित शाह ने जिस तरह से सदन में बोला, अमित शाह ने सीना ठोक कर कहा कि ये फैसला लेना सरकार के और NRC को लेकर के इस पूरे मामले पर जिस तरह से सियासी घमासान मचा हुआ है, इस पर बातचीत हम करेंगे अपने खास मेहमानों से और एक खास पैनल हमारे साथ जयपुर स्टूडियो से मौजूद है, बातचीत करते हैं। लेकिन उससे पहले परिचय हमारे खास मेहमानों का। अमित गोयल जी हमारे साथ बीजेपी से मौजूद है। अमित जी, स्वागत है आपका। आरसी चौधरी साहब कांग्रेस की तरफ से पक्ष रखेंगे। चौधरी साहब, आपका भी स्वागत है। योगेंद्र जोशी जी जो कि पूर्व पुलिस अधिकारी हैं, इनकी भी राय यहाँ पर काफी महत्वपूर्ण रहेगी। जोशी साहब, बहुत बहुत स्वागत है। प्रताप राव हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर जो कि इस पूरे विषय पर इनसे विस्तारपूर्वक बातचीत करेंगे, चर्चा करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका भी आने के लिए। लगातार इस पूरे मामले को लेकर प्रताप जी, अमित जी, ये सभी विषय, क्योंकि कई बार NRC को लेकर कांग्रेस ने जोर लगाने की कोशिश की कि इसे लाया जाए, खुद इसे लेकर आए राजीव गांधी, लेकिन उसे नहीं लगाया गया या लागू नहीं किया गया, उसकी अपनी वजह उन्होंने जो भी समझा उस वक्त वो ठीक किया, लेकिन इस वक्त बीजेपी ने इसे बड़े अच्छे से भुनाया। आरसी चौधरी जी, अब इस पूरे मामले को लेकर जब आप ही के शासनकाल में लाया गया ये पूरा प्रावधान, बीजेपी इसे लागू कर रही है, तो आपको समर्थन करना चाहिए बजाय विरोध करने के। ऐसा क्यों कर रही है कांग्रेस?
देखिए, यहाँ पे समर्थन और विरोध की तो कहीं बात ही नहीं। विरोध तो कैसे हो सकता है? जिसके, जिसका मन जिसको लाने के लिए रहा हो, फिर वो विरोध का हिस्सा कैसे हो सकता है? लेकिन जब आपका आधार किसी भी व्यक्ति को NRC में शामिल करने का किस प्रकार से, एक बार आप लिस्ट ड्राफ्ट जारी होता है तब आप उसमें नाम रखते हो, दूसरी बार जब ड्राफ्ट जारी होता है तब नाम डिलीट हो जाता है। किस प्रकार आपके एक बेटी का नाम है, दूसरी बेटी का नाम नहीं है, किस प्रकार से एक बच्चे का नाम है, दूसरे बच्चे का नाम नहीं है। हम इतना ही चाहते हैं कि निश्चित रूप से इसमें घुसपैठियों और घुसपैठियों के नाम पे लोगों को चिन्हित करके कि कौन लोग किस विचारधारा के लोग हैं, उनको चिन्हित करके उनको नामों को डिलीट नहीं करना चाहिए। ये निश्चित रूप से हमारा विरोध है और ये विरोध जारी रहेगा।
हम्म, नहीं, अगर ऐसा है तो भारतीय नागरिकता को तो बीजेपी डिलीट नहीं कर सकती ना, भारतीय नागरिकता तो रहेगी। इस पर क्या बीजेपी ऐसा कुछ कदम भी उठा सकती है? क्योंकि जिस तरह से अमित जी, आरसी साहब कह रहे हैं कि लोगों को चिन्हित किया जा रहा है, ये राजनीति के लिए किया जा रहा है, क्या क्या कहेंगे? क्या वाकई ऐसा सिर्फ इलेक्शन के लिए किया जा रहा है, जबकि देश की सुरक्षा का मसला है ये?
आशीष भाई, किसी भी बात को समझने के लिए उसके पीछे जाना पड़ेगा।
हाँ।
अगर आप आसाम की समस्या की बात कर रहे हैं, आप ये देखिए, एक आंकड़ा है एनडीटीवी का। एनडीटीवी अमूमन भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा के प्रति कभी समर्थन दिखाता नहीं है।
हम्म।
उन्होंने एक आंकड़ा पेश किया है कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 1961 के बीच आसाम की आबादी 35 परसेंट बढ़ी। 1961 से लेकर 1971 के बीच आसाम की आबादी 36 परसेंट बढ़ी और 1971 से लेकर 1980 के बीच आसाम की आबादी उनचास परसेंट बढ़ी। मतलब लगातार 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 भारत में अवैध घुसपैठ होती रही।
हम्म।
और उस समय पर आप देखिए, चाहे राज्य में हो चाहे केंद्र में हो, कांग्रेस की सरकारें थी।
हम्म।
इसके अलावा आपको दूसरी बात बताता हूं मैं आपको, कांग्रेस के दो मुख्यमंत्री, एक थे बीपी चिलोहा और एक थे हितेश्वर शइकिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक सात साल मुख्यमंत्री रहे और एक बारह साल मुख्यमंत्री रहे। उन्होंने अपने मुख्यमंत्री रहने के दौरान कांग्रेस की केंद्र की सरकार को पत्र लिखा।
हम्म।
पत्र लिख के उनको आसाम में बढ़ रही अवैध घुसपैठ के बारे में आगाह किया, सरकार को उसको रोकथाम के लिए उपाय करने को कहा, लेकिन कांग्रेस के मुस्लिम नेताओं के दबाव में वो चिट्ठी डस्टबिन में डाल दी गई।
हम्म।
दूसरी बात आप ये देखिए, ये आसाम समझौता क्या है? लगातार बढ़ रही अवैध घुसपैठ को लेकर एक संगठन बना AASU, all Assam student association.
हम्म।
1979 से लेके 1985 तक उन्होंने एक बहुत बड़ा जन आंदोलन चलाया।
हाँ।
जिस तरह की स्थितियां आसाम में बन रही थी, जिस तरह की लोग कालाबाजारी में, लोग जुर्म के अंदर कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ रही थी, वहां के स्थानीय लोगों ने, स्टूडेंट्स ने आंदोलन चलाया और केंद्र की सरकार जब कांग्रेसी गवर्नमेंट थी, राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, 14 अगस्त उन्नीस को समझौता हुआ राजीव गांधी के बीच और उनके बीच में।
हाँ।
15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से राजीव गांधी ने उस समझौते के बारे में बताया और उसमें तय हुआ कि एक NRC बनेगा।
हाँ।
उन्नीस से लेके 2005 तक उस NRC पर कोई काम नहीं हुआ। कांग्रेस की गवर्नमेंट, चूंकि वो जो लोग अवैध घुसपैठिए थे वो कहीं ना कहीं फर्जी राशन कार्ड, फर्जी वोटर आईडी कार्ड बनाकर कांग्रेस के वोट बैंक के रूप में काम कर रहे थे।
हाँ। हाँ।
कांग्रेस ने वो साहस नहीं किया, पूरे भारत में उनके वोट बैंक में फर्क पड़ता। 2005 में मनमोहन सिंह जी ने स्टार्ट करने का वापस एक तय किया कि हम करेंगे इस बार को लेके, फिर वो मामला कांग्रेस का विरोध हुआ, कुछ लोग कोर्ट में चले गए। 2015 में सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन आई, सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन में एक प्रतीक आहूजा करके एक आईएएस अधिकारी को पूरी मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग का काम दिया गया और सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में NRC का काम हो रहा है।
हम्म।
अब देश में बात समझनी पड़ेगी कि अवैध घुसपैठी और शरणार्थियों में बहुत फर्क होता है। भारत सरकार सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन में काम कर रही है, राजस्थान की सरकार, वो राज्य की सरकार सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन में काम कर रही है और उसके बाद में वो लोग जो उन्नीस सौ इकहत्तर, चौबीस अगस्त, चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को रात को 12 बजे के पहले पहले देश में आए हुए हैं, जिनके पास जो भी डॉक्यूमेंट हो, वहां उस टाइम का कोई राशन कार्ड हो, उस टाइम का कोई वोटर आईडी कार्ड हो, कोई जमीन के कागज हो, कोई जन्म का प्रमाण पत्र हो, कोई कोर्ट के अंदर वाद विवाद का मुद्दा हो, किसी अलग राज्य का कोई प्रमाण पत्र हो, उन सबको कहीं ना कहीं जगह दी गई है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में होने के कारण उस पर कोई प्रश्न लगा नहीं सकता। तीसरी बात, जो बीजेपी पर आरोप लग रहा है कि बीजेपी इसका सियासी फायदा लेना चाहती है, हम जब तक विपक्ष में रहे भारतीय जनता पार्टी के बनने से लेकर अब तक हमने हमेशा अवैध अवैध घुसपैठियों का मुद्दा उठाया है और देश से उनको बाहर निकालने की मांग करी है।
हम्म।
तो इसलिए हमारे बारे में तो इस तरह की बात कहना बिल्कुल ठीक ही नहीं है।
हम्म। हाँ।
पूरा देश जानता है बीजेपी राष्ट्र की सुरक्षा समझौता नहीं करती, लेकिन कांग्रेस की सरकार बार बार अपने वोट बैंक के लिए, तुष्टिकरण के लिए देश की सुरक्षा से खिलवाड़ करे, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
हाँ। हाँ।
मैं समझता हूं कि जब इंदिरा गांधी के
नहीं, कोई भी करे, चाहे कांग्रेस करे या बीजेपी करे या कोई भी राजनीतिक दल, अगर देश की सुरक्षा से कोई भी खिलवाड़ करता है तो वहां, वहां देश का विषय आ जाता है, वहां कोई राजनीतिक दल का विषय नहीं रह जाता।
कोई नहीं करना चाहिए, देश पहले है। भारतीय जनता पार्टी में राष्ट्र प्रथम, नेशन फर्स्ट ये सिखाया जाता है और कांग्रेस अपनी बात भूलती जा रही है, विचार से हटती जा रही है।
राजनीतिक दल या राजनीतिक दल के हित किसी भी देश के सुरक्षा से ऊपर नहीं है। ये खुद अभी अमित शाह का जब हम आप, आपने सुना होगा बयान, जब वो कह रहे थे तो उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया था। योगेंद्र जोशी जी हमारे साथ हैं। जोशी साहब, जिस तरह की जो शरणार्थी या जो घुसपैठिए, बहुत बड़ा दोनों में फर्क है। शरणार्थी राजस्थान के सीमावर्ती क्षेत्रों में आते हैं, प्रताप जी भी इस बात को जानते भी, हम इससे पहले हमने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान के जो हिंदू परिवार हैं वो आए, जो कि वहां पर उन्हें बहुत सारी यातनाएं मिल रही थी, बहुत तरह की परेशानियां थी, तो उन्होंने आकर के बाकायदा सरकारी निगरानी में उन्हें भारतीय नागरिकता दी गई। उससे पहले वो शरणार्थी के तौर पर रह रहे थे। बीजेपी का शासन वहां पर राजस्थान में है, वहां पर सरकार ने पूरी निगरानी रखी और वहां से बाकायदा भारतीय नागरिकता उन लोगों को दी गई, लेकिन घुसपैठियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्या जोशी जी, आपको नहीं लगता कि जिस तरह से शरणार्थी आ रहे हैं, कहीं ना कहीं घुसपैठिए भी आ रहे होंगे राजस्थान की सीमाओं में?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं यहाँ पर आदर्श नगर में इंचार्ज था, तब यहाँ एक बस्ती थी बांग्लादेशी, तो सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट को नाम आते थे कि ये बांग्लादेशी हैं और इनको यहाँ से बाहर भेजा जाए।
हम्म। हम्म।
तो हमारे यहाँ से पुलिस जाब्ता उनको लेके जाता था और जब वो यहाँ से लेकर के उनको बॉर्डर तक छोड़ के आते तो पुलिस तो आती थी छह सात दिन में और वो दूसरे दिन ही वापस जयपुर जाया करते थे।
हम्म। हम्म।
आप हालत देखें कि उनके पास न तो किसी प्रकार की आइडेंटिटी थी, उनके पास अगर थे तो झूठे उन्होंने जैसे राशन कार्ड बनाए हैं तो उसमें झूठे का, कागज तैयार कर रखे हैं, इस तरह के कागज तैयार कर रखे थे। आज भी इस तरह के लोग जिनसे देश को ही नहीं प्रत्येक नागरिक को खतरा है। आप देखें कि हमारे यहाँ आजकल जो पैसा निकलने लग गया अकाउंट में से, तो ये कर, ये कौन कर रहे हैं?
हम्म।
ये वही लोग कर रहे हैं जो भारत के नागरिक के संबंध में या उसके दस्तावेजों से संबंध में उनके पास मोबाइल ही नहीं है।
हम्म।
वो मोबाइल किसी दूसरे के नाम से है और जैसे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड में फ़ोटो दूसरी पेस्ट हो जाती है, दूसरे नाम पेस्ट हो जाते हैं, आधार कार्ड से मोबाइल नंबर ले लेते हैं और वो यहाँ के नागरिकों के साथ चीटिंग करते हैं।
हम्म। हम्म।
ये पुलिस उन तक पहुँच ही नहीं पाती है। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, मैं कैलकटा में गया था तो कैलकटा की जो बाउंड्री है जो बांग्लादेश से मिलती है, मैं वहाँ गया तो मैंने को मैंने इंटरेस्ट से देखा, मुझे ताज्जुब हुआ कि बांग्लादेश के नागरिक जो वहाँ रहते हैं उनके खेत तो इंडिया में हैं और जो इंडिया में रहते हैं उनके खेत बांग्लादेश में हैं। और आप देखिए कि ये भी पता नहीं चलता कि भारत कहाँ है और बांग्लादेश कहाँ है।
हम्म।
इसी प्रकार से जब कलकत्ता जैसी स्थिति में मैं ये देख के आया था आज 2007 में, तो असम की स्थिति तो और ज्यादा खराब है। वहाँ तो, वहाँ तो डिमार्केशन नहीं है किसी तरह का। दूसरा क्या है, भाषाएँ एक सी हैं और जातियाँ एक सी हैं ज्यादातर, और ये रिलेशनशिप इस तरह से बताते हैं कि सरकार कैसी भी जोर लगा ले, इस सरकार को पता नहीं चलता कि ये इसका भाई है, ये इसका बंधु है, ये इसका फादर है, क्योंकि डीएनए टेस्ट तो कोई होता नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब वो जैसा बताते हैं वैसा रिकॉर्ड में सम्मिलित कर लिया जाता है।
हम्म।
आज हमारा रिकॉर्ड जो है अधूरा है, चाहे वो कांग्रेस के शासन में हो, चाहे वो बीजेपी के शासन में हो, लेकिन रिकॉर्ड अधूरा है। सिर्फ अपनी अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेकने के लिए राजनीतिक पार्टियाँ इस प्रकार के सुकुबे फोड़ना फोड़ती है समय समय पे, जिससे देश के अंदर इस तरह की बात पैदा हो जाती है ताकि वो लोग अपने व्यस्त हो जाएँ और राजनीतिक पार्टियाँ अपना काम करें।
हम्म। हम्म।
अब ये नया एक पॉइंट था जो कई दिनों से नहीं आया था, ये राजनीतिक पार्टियों ने एक फैला दिया, अब इसके अंदर बहस छिड़ गई, सब बहस में लग गए।
हाँ।
तो जो देश की जो परेशानियाँ हैं उन परेशानियों से निजात पाने के लिए राजनीतिक पार्टियाँ इस प्रकार की सगुबे पैदा करती है।
हाँ।
अब मुझे बताइए, सन इक्यावन, सन पचपन, सन इकहत्तर, अब जब इकहत्तर में युद्ध हुआ तो बांग्लादेश से जितने शरणार्थी आए थे भाई उनको यहाँ रखने की क्या जरूरत थी, उनको यहाँ से रवाना करते। लेकिन इनकी क्षमता नहीं है, इनकी इच्छा शक्ति नहीं है, चाहे वो कोई भी राजनीतिक पार्टी रही हो, चाहे आज बीजेपी हो, चाहे पहले कांग्रेस थी।
हाँ। लेकिन एक एक जोशी साहब, एक जो एक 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 जो भारतीय लोगों में या भारतीयता में जो एक जो बहुत सॉफ्ट कॉर्नर लोगों के लिए रहता है, ठीक है, वो सुरक्षा के आड़े नहीं आना चाहिए, लेकिन उस वक्त के दौर में या आज के दौर में भी शरणार्थियों को भारत क्यों स्वीकार कर लेता है, इसके पीछे भारतीयता भी बहुत ज्यादा, हमारे जो संस्कार हैं कई बार वो भी आड़े आ जाते हैं, हम लोग आउट ऑफ the way जाकर के लोगों की मदद करने लगते हैं, लेकिन ये सुरक्षा के लिए खतरा है। और चूँकि प्रताप जी, जिस तरह से ये एक विषय लाया गया तो कांग्रेस के द्वारा ही था, हालाँकि ये एप्लीकेबल नहीं हो पाया किन वजहों से, वो बात बेहतर तरीके से हमारे कांग्रेस के प्रतिनिधि बता पाएँगे। लेकिन प्रताप जी, ये NRC का मुद्दा है, ये सिर्फ, सिर्फ ये यहाँ राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर नहीं है, ये लोगों के, भारतीय लोगों की शक्ल में जो घुसपैठिए देश में घुस रहे हैं, जो लोगों के अधिकारों को छीन रहे हैं, वहाँ के स्थानीय लोगों के अधिकारों को, और कुछ एक ऐसी आपराधिक गतिविधियों में भी वो संलिप्त हो जाते हैं, उनका भी आप पता नहीं लगा सकते। ये बहुत बड़ी सेंध एक तरह से लगी हुई है भारत की सीमाओं में, क्या कहेंगे?
आशीष, सबसे पहली बात तो ये है कि ये कितनी बड़ी समस्या है, ये हम असम से इतनी दूर समझ नहीं पाएँगे।
हम्म।
लेकिन बात यह है कि आ, क्योंकि जयपुर के लोग जानते हैं कि बांग्लादेशियों की घुसपैठियों का यहाँ असर किस तरह से दिखाई दिया था।
हम्म।
पहली बात और मैं एक और बात कहना चाहता हूँ, ये शरणार्थी नहीं है, कतई भी इनको शरणार्थी कहा जाए ये बिल्कुल गलत है। ये शरणार्थी नहीं है। शरणार्थी वहाँ की तत्कालीन परिस्थितियों में, जैसा जोशी साहब ने कहा कि शरणार्थी आए थे, वो शरणार्थी थे क्योंकि वहाँ उस समय जिस तरह से अत्याचार हो रहे थे, पाकिस्तानी सेना के अत्याचार हो रहे थे या हिंदू मुस्लिम दंगे के कारण बड़ी संख्या में हिंदू वहाँ से शिफ्ट होकर भारत शरण लेके आ रहे थे, वो एक अलग मुद्दा था, अलग विषय था।
हम्म। हम्म।
लेकिन भारत में बड़ी संख्या में वहाँ की परिस्थितियों के कारण नहीं, केवल घुसपैठ करने के कारण भारत की संपदा पर, भारत की जमीन पर कब्जे करने के इरादे से बड़ी संख्या में इन जो वास्तव में धर्म के हिसाब से मुस्लिम थे, बड़ी संख्या में नॉर्थ ईस्ट में उन्होंने घुसपैठ की। असम के कॉन्फ़िगरेशन को बदल डाला, असम के जो समीकरण थे, धर्म जो धार्मिक समीकरण थे उनको बदल डाला। इसका असर मैं बता रहा हूं कि राजस्थान में कैसे पड़ा। राजस्थान में भी बड़ी संख्या में, विशेषकर जयपुर में घुसपैठिए बड़ी संख्या में, यहाँ लगभग आज भी तीस पैंतीस हजार चालीस हजार घुसपैठिए आज भी जयपुर में हैं।
हम्म।
उस दौरान पता है सबको कि किस तरह से यहाँ के लोकल लोगों की मजदूरी को उन्होंने छीना, किस तरह से चोरी चकारी और तमाम जो अपराधों में लिप्त होकर उन्होंने यहाँ के लोगों का जीवन दुर्भर किया। और यहाँ तक कि जो जयपुर में बम ब्लास्ट हुआ, उस बम ब्लास्ट में सब जानते हैं कि जब बम ब्लास्ट में जो कैरियर थे, जो साइकिलों पर रखकर बम्बों को जाके प्लांट करके आए, वो सारे बांग्लादेशी घुसी घुसपैठिए थे। ये सारी बातें हैं आज भी, क्योंकि जब हम इतनी दूर होते हुए भी इन चंद जो गिनती के बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, उनके असर को, उनकी जो हालात को हम आज यहाँ अनुभव कर रहे हैं, तो असम का क्या हाल होगा, असम की स्थितियां क्या होंगी, असम के लोगों ने किन हालातों में इसके खिलाफ मुकाबला किया होगा और आंदोलन के रास्ते पे उतरे होंगे, ये सारी बातें हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आज NRC का मुद्दा है, NRC है क्या, हमें समझने की जरूरत है आखिर में, क्योंकि मैं इस मसले को लेकर लंबे समय मैंने खुद ने काफी रिपोर्टिंग की है आशीष, और मैं जानता हूं कि जयपुर में जब मैं बांग्लादेशी के मुद्दे को लेकर रिपोर्टिंग करता था और जब ये जब ये खबर आती थी कि आज पा, पांच बांग्लादेशी जयपुर में पहुंचे, तो उन बांग्लादेशियों के खिलाफ पुलिस या आईबी के लोग एक रिपोर्ट दर्ज करते थे, उनको बुलाया जाता था, उनसे कहा जाता था कि अपनी जो पते है और अपनी इंफॉर्मेशन दीजिए।
हाँ। जी। हम्म।
वो इंफॉर्मेशन बताते थे 24 परगना एक जिला है या पुरुलिया जिला, वहां के किसी एड्रेस को बताते थे। पुलिस यहां से उस एड्रेस के कंफर्मेशन के लिए भेजती थी जो कभी नहीं आती थी। और ऐसी स्थिति थी कि लगातार, और मैंने जब इस बांग्लादेशी घुसपैठ के रास्ते का सारा मालूम किया और किस तरह से आते हैं तो पता लगा कि बड़े दलाल पैदा हो गए थे यहाँ।
हम्म।
दौलत खां, इमरान खां, ऐसे बांग्लादेशी घुसपैठिए दलाल पैदा हो गए थे जो पाँच हजार रुपए में बांग्लादेश की सीमा से जयपुर तक बांग्लादेशी घुसपैठियों को लाते थे और यहाँ रोजगार दिलाते थे।
हम्म।
ये स्थितियाँ थी। और केवल वो रोजगार के लिए आ रहे हैं, हम कई बार सोच लेते थे कि वो गरीब है, मानवता के लिए कहीं तो रोजगार कर रहे हैं, ऐसा नहीं था।
हम्म। हम्म।
वो बांग्लादेशी जो घुसपैठियों की बस्ती, वहाँ पुलिस घुसने की हिम्मत नहीं करती थी।
हम्म।
पुलिस कभी जाती थी तो पत्थरबाजी होती थी, पुलिस लौट कर आती थी और बाद में नेता जाके उनके समर्थन में खड़े हो जाते थे।
हम्म।
बांग्लादेशी घुसपैठियों के आंदोलन को मैंने देखा है। यहाँ एक वामपंथी नेता थी, महिला नेता, वो हमेशा बांग्लादेशी घुसपैठियों का नेतृत्व करती थी और वहाँ तत्कालीन सरकारों पर दबाव बनाकर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होने देती थी।
हम्म।
यहाँ तक कि इन बांग्लादेशी बस्तियों में जो जयपुर की थी, कश्मीरी आतंककारी रुके हैं, एसईआईबी के पास रिपोर्ट थी। अब्दुल करीम टुंडा जो कि बड़ा आतंककारी था, सरगना था, जिसने कई ब्लास्ट करवाए, जो कि मास्टरमाइंड था, वो भी बांग्लादेशी बस्ती में आके रुका।
हम्म। हम्म। जी।
ये सारी परिस्थितियाँ थी।
हम्म।
इन सब परिस्थितियों को समझना पड़ेगा। आज सबसे बड़ी बात है, NRC के जरिए आज उन बांग्लादेशियों को फाइंड आउट करने की कोशिश हो रही है, उनकी पहचान करने की कोशिश हो रही है और ये पता लगाने की कोशिश हो रही है कौन है घुसपैठिया, कौन है देशद्रोही, कौन है देश के खिलाफ खतरा, कौन है वो लोग, उनके चेहरे तो पता लगे, कम से कम उनको हम अलहदा तो कर सकें।
हम्म। हम्म।
उनको भेजने नहीं भेजने की बात बाद में तय होगी, कम से कम पता तो लग जाए आम आदमी को कि ये घुसपैठिया है, ये देश के खिलाफ है, देश के लिए खतरा है।
हम्म।
तो मेरा मानना है कि ऐसे में कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
आज ममता बनर्जी जबरदस्ती चिल्ला रही हैं, वो कह रही है कि दो राज्यों के बीच में तनाव हो जाएगा, दंगे हो जाएँगे और विद्रोह हो जाएगा, देश में गृह युद्ध की स्थिति हो जाएगी।
हाँ।
मैं कह रहा हूं कि ये सीधे सीधे बांग्लादेशी घुसपैठियों को समर्थन करने की बात है।
हम्म।
आखिर में वो कैसे कह रही हैं ये बात, जबकि ये साफ तौर पे जाहिर है कि यदि किसी को आपत्ति है तो वो अपने इंडियन आइडेंटिटी को डिक्लेयर करे, बताए, उसकी जांच होगी।
हम्म। हाँ।
अगर वो इंडियन है, अगर वो पश्चिमी बंगाल का नागरिक है, जैसे ही उनको लगता है, ममता बनर्जी कह रही हैं कि वो बांग्ला भाषी हैं जो पश्चिमी बंगाल के हैं, तो अगर वो पश्चिमी बंगाल के हैं तो वो अपनी आइडेंटिटी बताएं।
हाँ। हाँ।
अगर उसमें कोई गलती होती है तो वो कोर्ट में जाएं, उनके पास व्यवस्था है।
और और अगर वो पश्चिम बंगाल के हैं भी प्रताप जी, तो उन्हें कोई खतरा नहीं है।
लेकिन इस पूरे
वो तो ये बात स्पष्ट है कि आप भारत के किसी भी हिस्से में वहाँ आप रह सकते, कोई भी हिस्से का व्यक्ति वहाँ जाकर के रह सकता है।
जी नहीं है।
और इसमें अगर ममता बनर्जी वो बोल रही हैं तो वो आप अभी जिस नेता का आपने जिक्र किया जो जयपुर में बंगाली बांग्लादेशी घुसपैठियों की कॉलोनी में जाकर उनका समर्थन करती थी, कुछ कुछ उनका जो चरित्र है कुछ इसी तरह से नजर आ रहा है कि वो डिफेंड करके और वोट बैंक की राजनीति अपने साधने का प्रयास करें, जो कि देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। मुझे यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकना पड़ रहा है प्रताप जी, इसके बाद हम लौटेंगे और अपने खास मेहमानों के साथ इस पर चर्चा करेंगे। क्या हम एकजुट होकर के एक ऐसा विषय जिस पर हमें चर्चा करके अपने देश में घुसपैठियों को पहचान करके हमें उन्हें निकालना है या नहीं निकालना, ये बाद का विषय होगा, लेकिन हम कम से कम उन्हें पहचानें तो सही कि आखिर हमारे बच्चों, हमारे आसपास के लोगों के अधिकारों पर कौन कुंडली जमाए बैठा है। ब्रेक के बाद।